नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी चैनल आचार जागेंद्र मिस्त्रा में आज हम बात करेंगे आज के मिथुन रास के देनिक रासफल के बारे में लेकिन उससे पहले बात कर लेते आज के पंजान के बारे में 12 जनबरी 2021 मंगलवार का दिन है और पौश माश कृष्ण पक्ष की चतूर दसीत थी है नचत्र है मूल और अभजीत मुहूर्त दुपार 11 बच के 36 मिनट से लेके 12 बच के 30 मिनट तक रहेगा आज के सूरी उदे सुबह 6 बच कर 27 मिनट पे और चंद्रमा धनुट आश पे गोचर कर रहे हैं आज के जो अशुब समय होगा वह सुबह 9 बच कर 3 मिनट से लेके सुबह 10 बच कर 12 मिनट तक रहेगा इस अशुब समय में कोई भी सुबह और ने कार की सुरुवात ना करे नहीं तो बिखन वाधाईया सकती है अब बात करते हैं आज के मितुन रास के देनिक रास्पल की और ये प्रेडिक्शन चंद्राशिपार अधारी थे मितुन रास के जातकों आज की दिन ठीक है क्योंकि आज काफी उत्तम रहने वाला है आज आपको चार यानि की सुब समयाचारों की प्राप्ती होने वाली है विशेश तोर पर लाभ किस्तिती देखने को मिलेगी आपकी आर्थिक इस्तिती में शुधार होगा और आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा नए लोगों से संपर्क बढ़ेगा आपके दिमाग के कारण यानि आपके बेहतरिन दिमाग के कारण और अपने बुद्धिमानी के कारण आप उन्नत करते नजराएंगे आज की दिन मितुमराज के रातकों लोगों में ये आपकी प्रसिद्धी भी बढ़ेगे क्योंकि लोगों के बीच आपके प्रसिद्धी इसले बढ़ेगे क्योंकि आपका कामकाश करने का तरीका बहुत बढ़िया रहेगा लोगों को आप अपनी वाड़ी से अकरसित करते नजराएंगे और लोगों को आप अपनी बात मनवाते नजराएंगे समाजिक दाइरे में भी आप बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे और समाज सेवा के भाव से भी आज आप कुछ इनिके धन खर्च कर सकते हैं इसलिए भी आपका मान समान बढ़ता हुआ नज़र आएगा तो मिथुन रास के जातकों सबसे बड़ी खुसकबरी तो मान समान को लेकर आ रही है आपके लिए सुब समाज़ार की प्राप्ति होगी इंपोर्टन काम आज आपके पूरे होते नज़र आएगे कुछ बड़ी डेल फाइनल होती नज़र आएगी आज धनलाब के भी योग बन रहे हैं लेकिन मिथुन रास के जातकों जितना आप चाह रहे हैं उतना नहीं होगा हलाकि प्रोपर्टी शंबंधी मामले हैं तो उनको आज सुल्जाते नज़र आएगे संतान की जो समस्याय थी उस पर थोड़ा सा आपको ध्यान दीजेगा क्योंकि ये बहुत आवश्यक है और दामपत जीवन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है दामपत जीवन में तमाम यानि कि जो कुछ मत्वियत है वो दूर होते नज़र आएगे और जो दूरिया थी वो नज़दीकियों में बदलती नज़र आ रही है तो मिधन राज के जातकों ये काफी अच्छा है और दामपत जीवन में संतान की प्राप्ती होते हुए नज़र आ रहे हैं चुकि आज आपके जीवन साथी से संतान को लेकर सुब समाचार की प्राप्ती हो शकती है पारिवारिक जीवन में जो प्रयास करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी और आज सरकार की तरफ से लाभ मिलेगा निजी संबंध जो है चाहे आप लब लाइफ हो या आपके बैबाहिक जीवन में उसमें मजबूती देखने को मिलेगी और मिथन राश के जातकों आज की दिन ये चीज़े आपको शुकून देगा दूसरी तरफ मिथन रास के जातकों आज की दिन आपके लिए कुछ यहनि कि नई खुसकरी मिलेगी जो आपके आत्म विश्वास में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी जो student हैं उनके लिए आज की दिन बहुत अच्छा है और आज अगर आप बिदेश से संबंधित कार करते हैं तो मिथुन राज के जातकों आज आपको शफलता जरूर मिलेगी बिदेश जाने का शपना पूरा होगा और होने का योग भी बन रहा क्योंकि बिदेश के योग बन मन लगेगा आज student के लिए खूप सारा मेहनत कर रहे हैं वैसे तो आज कुछ ऐसी इस्तिती होगी जो आपको अपनी गलतियों का यानि गलतियों को नहीं देख पाएंगे और ये गलतियां आपको भविश में नुक्षान पहुचा सकती है इसलिए मितुन रास के जातकों आ सब नहीं करना है बलकि उनसे अपनी शारी बाते बता देना है आज आपको यानि कि कहीं एक जगह पर मेहनत ज्यादा करना पड़ सकता है तो मितुन रास के जातकों वैसे तो आज आपको कई यानि सुब समाचारों की प्राप्ती होगी दिन आपका शांदार रहने वाला है क्योंकि आज आपके केजर में बड़े पद के योग बंते नजरा रहे हैं पद प्रतिश्ठा मांसंवाण की योग बंते नजरा रहे हैं कlic in important deal final होते नजराएंगे और आज आपके बौस आज आपके इस्टाप के लोग आज आपकी प्रसंसा करेंगे आज आपको काम की ता परिवार में नई खुश खबरी मिलने के योग बनते नजरा रहें। परिवार में नजरा रहें। परिवार में नजरा रहें। अगर स्टुडेंट ने किशी कपटीशन वगरे के एकजाम दिये थे या आप सरकारी नौकरी के लिए अपलाई किये थे तो आपको बड़े सुबसमाचारों की प्राप्ती हो रहें। परिवार में नजरा रहें। और आज चतूर दसी है इसलिए भगवान विश्णुजी के जयस रेकृष्ण यानि मंदर का जरूर जाप करें एक सवाथ बार। मिथन राज के जातकों को अचानक धन का लाब होगा और आज कई सुबसेयों के कारण आज आपको लाब और मुनाफ़ा दोनों मिलेंगे। आज लव लाइफ की बात करें तो लव पाटन के साथ खूबसूरत इस्थितिया है काफी अच्छा यनि पल भी दीत नजर करते जा रहे हैं और उनके साथ घूमने फिने का मौका मिलेगा। आज लव लाइफ आपके खूबसूरत रहने वाली है पहले जो दूरिया थी वो आप नजदीकियों में बदलती नजरा रहे हैं काफी ज़्यादा एक दूसरे के करीब आते नजरा रहे हैं तो यह आपके लिए बहुत बढ़ी है क्योंकि जो मनमुटाव था जो दूरिया आती वो खत्म होंगी और एक दूसरे के प्रत भरोशा रहेगा तीसरे पक्ष को दखल बिल्कुल ना देने दें क्योंकि तीसरे पक्ष की बज़य से मित्वन रास के जदकों कभी-कभी आपस में मनमुटाव या दूरिया बढ़ जाती है तो आपको ध्यान देना होगा दूरियर में रुका हुआ फ़सा हुआ धन प्राप्त हो रहा है और यहां पर लोट्री शट्र मार्केट से भी लाब कि श्तिती बनी हुए यानि कि आकाश्मिक रूप से धन का लाब भी होता नजरा है लेकिन कहीं भी पैसा इंवेस्ट करने से पहले आपको सोचना होगा क सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें जैसे निदेए